एकादस में गुरु खांडाल और सवी बाप गुरुम का दरश्टी क्रूर क्रमों का दृष्टी यद्यपी रहेगा फिर भी मिथुन रासी वालों का यहां एक पॉट साइट है एक पॉजिटिव साइट है क्योंकि यहां एकादस में जे रितना लिए हम जानते हैं कि कोई भी बुरा फल नहीं मिलता है अच्छा ही फल मिलता है और मिथुन रासी का सब्तमाधी पती और दसमाधी पती लाबस्तान में आना तो जरूर आपको धेर सारे लाब का प्राप्ती यहां पर रहेगा आपके उपर उसका पाप प्रभाव उतना जादा नहीं पड़ेगा पड़ेगा जरूर लेकिन उतना जादा नहीं पड़ेगा यहां पर पाप ग्रह हो या पून्य ग्रह हो उसका पॉजिटिव ही फल मिलना देखा गया है भले कुछ रिजल्ट कर्म में इधर उधर हो सकता है और गुरु ब्रस्पती बक्री होना यह एक पॉजिटिव सुचक मितंडासी के लिए रहेगा बहुत पॉजिटिव रहेगा जो रुका हुआ पेंडिंग काम था रुका हुआ पैसा था यह सारे चीज़ मिलेंगे और हर प्रकार से नेगटिव हो पॉजिटिव हो बढ़े तो भी लाव है और जो भी कारियर अब तक ब्लॉक बन के था महां से भी लाव यह देने वाला रहेगा और हाँ सबसे ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट आपको तीन महिना के बाद मिलेगा पहला तीन महिना थोड़ा सा असुख रिजल्ट रहेगा और आपका ये तृतियस्तान में जाके छोटे भाई बहन से साहता सपोर्ट कॉमुनिकेशन में गुन्नती और कई साथ लो डिस्टांस यात्रा इत्यादी को एक्सेलेरेट करेगा पहला तीन महिना थोड़ा सा नेगटिव एफेक्ट रहेगा उसके बाद ये positively एक्टिवेट कर जाएगा पंचमस्तान में गुरु का दृष्टी प्रेम इत्यादी, शिक्षा इत्यादी में और मंतर तंतर जंतर जब तब पुजा पाठ में अच्छा सिद्धी देने वाला रहेगा और साथ में मिथुन डासी का सब्तमस्तान में दामपत्य सुख पहले थोड़ा सा गड़ बढ़ाएगा क्योंकि पाप्रभाब में गुरु रहेंगे लेकिन उसके बाद आप देखेंगे कि ब्यवसाई खेत्र में और दामपत्य खेत्र में और यात्राओं के खेत्र में और ओ पाटनार पाटनार्स का खेत्र में बड़े सारे लाब और ब्यवसाई में भेर सारे उड़नती का संभावना एकादस का गुरु बकरी इन चार मेनों के अंदर मिथुन बालों को देने जा रहे हैं यहां आपको इस दो यह कंजक्सन से तो कोई ज्यादा बहुत जिन्तागाविस है नहीं रहेगा यानि ले दे के आपके लिए बहुत पॉजिटिव जा रहा है